जय श्री राधे कृष्ण। नमस्ते दोस्तों, आप सबकी रिक्वेस्ट में आज मैं राधे कृष्ण जी का पूजा का वीडियो आप सबके सामने लाया हूँ। सफ़ेद चंदन, लाल चंदन, पुष्प आदि मैंने सब इकट्ठा करके रखा है। सबसे पहले स्नान या अभिषेक। अगर आप रोज़ अभिषेक नहीं करना चाहते हो तो गीले कपड़े से भगवान के विग्रह को आप पोंछ सकते हो, या फोटो भी हो तो फोटो को भी आप पोंछ सकते हो। सबसे पहले एक लोटे में जल लेके, गंगा जल हो या कोई आम पानी हो या फिर कोई तीर्थ का जल हो, लेके आपको स्नान करना होगा। तो स्नान करने का मंत्र आप जो भी आपके मन में आए भगवान का नाम आप ले सकते हो। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगतपते गोपेश गोपिकाकांतो राधाकांतो नमस्तुते। हे कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव। और राधा जी का राधा रमा रासेश्वरी वृषभानुसुता कांता यमुना तटवासिनी, ऐसे राधा जी का नाम लेके आप राधा और कृष्ण जी को अभिषेक करोगे। राधा रमा परमात्मिका वृषभानुसुता कांता यमुना तटवासिनी, ऐसे आप धीरे धीरे से जल गिरा के RADHA KRISHNA जी का अभिषेक करने के बाद उन दोनों के विग्रहों को अच्छी तरह से आपको पोंछ लेना है और आसन पे स्थापित करना है। ये पहला काम है। अभिषेक करने के बाद अब आप विग्रह को अपनी मन की तरह श्रृंगार कर सकते हो। वस्त्र, आभूषण आप अपने मन जैसा चाहे वैसा अपनी देवी देवताओं को आप पहना सकते हो, श्रृंगार कर सकते हो। पर आज मैं पूजा दिखाने जा रहा हूँ, इसलिए छोटी जो विग्रह है उस विग्रह को मैं श्रृंगार आदि वस्त्र नहीं पहनाऊंगा, ताकि आप पूजा को अच्छी तरह से देख सके।
मैंने पोंछ के विग्रह को रखा है। अब बड़ी विग्रह को मैं तुलसी की माला और हार पहनाऊँगा और चांदी की बांसुरी कृष्ण जी के हाथ में दूँगा। और जो छोटी विग्रह हैं, जो मेन विग्रह जिस पे मैं पूजा करूँगा, उस कृष्ण जी की मूर्ति को मैं सफ़ेद चंदन की टीका और अंग में भी सफ़ेद चंदन लेप करूँगा। और राधा रानी को सिंदूर की तिलक और अंग में चंदन, आप सफ़ेद चंदन भी लगा सकते हो, पर मैं यहाँ लाल चंदन यूज़ कर रहा हूँ। देखिए, पूजा करने का तरीका सबका अलग-अलग होता है, ये मन की बात है। अगर आप चाहे तो राधा रानी को आप लाल चंदन चढ़ा सकते हो, अगर आपका मन नहीं चाहिए तो आप सफ़ेद चंदन भी चढ़ा सकते हो, या फिर सुगंधित इत्र भी आप चढ़ा सकते हो, गुलाब जल, अगरू, ये सब आप चढ़ा सकते हो। मैंने यहाँ पे आज लाल चंदन का इस्तेमाल किया है। उसके बाद आपका मन जैसा चाहे आप भगवान जी का श्रृंगार करो, तिलक करो, अपने आप को भी तिलक करो, चंदन का टीका दो, ये आपकी निजी मामला है। भगवान भावनाओं को देखते हैं, इसलिए अगर हमारा मन शुद्ध हो, मन में जो हमारी अंदर भगवान का चित्र या मूर्ति बसा हुआ है, उसे हमेशा जागृत अवस्था में रखना है। अब देखिए, मैंने पुष्प को सजा लिया है। पुष्प, तुलसी पत्र सब मैंने रखा है। जो भी पुष्प आपके पास हो उससे ही आप पूजा कीजिए और तुलसी पत्र रखना मत भूलिए। सबसे पहले माला, पुष्पमाला। सूत्रेण गतितं माल्यं बहु पुष्प समन्वितं श्रीयुक्तं लंबमालं च गृहान जगदीश्वर। एतत् पुष्पमाल्यं राधे कृष्णाय नमो। पुष्पमाल्य समर्पयामि राधे कृष्णाय नमो। अगर आपके पास तुलसी की माला हो, तुलसी पत्र की माला, तो क्या कहना, तुलसी दल की माला या तुलसी पत्र से बना हुआ माला कृष्ण जी को बहुत पसंद है, आप सब जानते हैं। फूलों के साथ तुलसी पत्र की माला अगर आपके पास हो, अगर आप बना सकते हो तो उसे भी चढ़ाइए, वरना पुष्पमाला तो है ही, ठीक है। राधे कृष्ण जी को सुगंधित पुष्प की माला ही चढ़ाना चाहिए।
दोस्तों, भगवान का स्थान हमेशा साफ सुथरा रखिए और सजावट आप असली फूलों से ही कीजिए। नकली फूल, आर्टिफिशियल फूल जितना हो सके दूर रखिए। असली फूलों से ही भगवान के स्थान को सजाइए। धूप दीप हमेशा जला के रखिए जब आप पूजा करने बैठे। स्वच्छ और सुगंधित फूल भगवान जी को बहुत प्रिय है और तुलसी ज़रूर चढ़ाइए, क्योंकि तुलसी नारायण की हर अवतार को बहुत ही प्रिय है। और तुलसी चढ़ाइए तब उस पर चंदन का टीका या फिर चंदन का छींटा ज़रूर दीजिए, क्योंकि चंदन और तुलसी एक साथ हो तभी वो चढ़ाने लायक होता है। तुलसी पत्र को चंदन लगा के आप चढ़ाइए। एतत् स्वचंदन तुलसी पत्र समर्पयामि श्री कृष्णाय नमो। ऐसा करके आप तुलसी पत्र भगवान जी को अर्पण कीजिए और शीश से लेकर चरण तक हर जगह आप तुलसी पत्र भगवान जी को चढ़ा सकते हो, क्योंकि तुलसी ऐसी पत्र है जो भगवान को अति प्रिय है और सर्व अंग में आप चंदन लगा के तुलसी पत्र को आप लगा सकते हो या अर्पण कर सकते हो। और भोग में भी आपको तुलसी पत्र डालना है चढ़ाने से पहले, और चढ़ाने के वक्त भी आपको तुलसी पत्र डालना है। अब गंध पुष्प चढ़ाना है। एतवत् गंध पुष्पम श्री कृष्णाय नमो गंध पुष्पम समर्पयामि। एतवत् गंध पुष्पम श्री राधिकाय नमो गंध पुष्प समर्पयामि। गोपी गोपाल स्वत्ता च गोपाल बाल पालिता गोप गोपार्चिता चैव गोपीत प्रणयान्विता। RADHA KRISHNA को हमेशा गंध पुष्प में चंदन लगा के आपको चढ़ाना है। गुलाब, मोगरा, चमेली ऐसे पुष्प हो तो क्या बात। RADHA KRISHNA जी को पुष्प चढ़ाने के बाद अब तुलसी दल। तुलसी दल वो जिसमें बहुत सारे तुलसी के पत्र एक साथ डंठल के साथ मौजूद हो या लगा हुआ हो। तुलसी दल को चंदन लगा के एतवा स्वचंदन तुलसी दल समर्पयामि श्री कृष्णाय नमो, ऐसा कह के तुलसी दल आपको भगवान जी को चढ़ाना है।
फिर अर्घ, शंखपत्र में जल भर के अर्घ देना है। एतत् अर्घ श्री राधे कृष्णाय नमो। आप तुलसी पत्र भी अर्घ में दे सकते हो और फूल भी आप अर्घ में दे सकते हो। अब आपको नैवेद्य चढ़ाना है। नैवेद्य में तुलसी पत्र डालने के समय एतत् नैवेद्यम श्री कृष्णाय नमो, फिर पुष्प लेके एतत् नैवेद्यम श्री राधिकाय नमो। अब धूप दीप, एषु धूप दीप श्री कृष्णाय नमो, एषु धूप दीप श्री राधिकाय नमो। ये तो हो गया वारी वारी से। अगर आप एक साथ देना चाहते हो तो फिर गंध पुष्प लेके एतवत् गंध पुष्पम श्री राधा कृष्णाय नमो, गंध पुष्प समर्पयामि। एतवत् नैवेद्यम राधा कृष्णाय नमो, नैवेद्यम समर्पयामि। एषु धूप दीप श्री राधा कृष्णाय नमो। ऐसा करके भी आप पूजा कर सकते हो। ये दोनों विधियां हैं जो मैंने एक साथ आपको दिखा दिया। फिर जल लेके एतत् आचमनीय श्री राधा कृष्णाय नमो कह के थोड़ा सा जल सामने आपको गिराना है। फिर जल लेके जो प्रसाद का थाली है उसे दिखाकर आपको जल छोड़ना है। अब आपका पूजा समापन हुआ। अब घंटा की ध्वनि से आप ठाकुर जी का आरती कर सकते हो। अगर आप चाहते हो तो अब आप सबका नाम गोत्र उल्लेख करके भी ठाकुर जी को वारी वारी से पुष्प या तुलसी पत्र चढ़ा सकते हो। स्तुति वंदना गीत गा के ठाकुर जी को प्रसन्न कर सकते हो। नित्य लीला नित्य कामा नित्य श्रृंगार भूषिता नित्य वृंदावन रसा नंदन नंदन संयुता गोपिका मंडली युक्ता नित्यं गोपाल संगता गोरसखेपनी सूरा सानंद नंददायिनी। आशा करता हूँ अब सबको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि सब आपका जो रिलेटिव्स है, दोस्त है, ये वीडियो देख सके। सब्सक्राइब प्लीज़ कीजिए, ये रिक्वेस्ट है।
आशा करता हूँ कि आगे भी चल के बहुत सारा वीडियो आप सबके लिए मैं ला सकूँगा। जय श्री राधे कृष्णा। आप सब अच्छा रहिए, स्वस्थ रहिए और देखते रहिए।